मैंने अपने चैनल पे kids related 2-3 वीडियोज बनाई हुए है यानि कि बच्चो वाली वीडियोज किस तरीके से आप create कर सकते हो किस तरीके से animation वीडियोज create कर सकते हो कैसे उसको edit करना है वो सब कुछ बताया हुआ है अगर अभी तक आपने उन वीडियोज को नहीं देखा है तो आप देख सकते हो उन वीडियोज के link के आपको description मिल जाएगी ठीक है तो उन वीडियोज में बहुत सारे आपके comments आए कि sir rhymes जो हम बनाते हैं जो poem बनाते हैं animation वीडियोज बनाते हैं तो उनके लिए background music हम कहां से लाएं वो भी free में copyright free होना चाहिए किसी भी तरीके करका copyright नह background music डाउनलोड कर सकते हो और उनको अपनी वीडियोज में अच्छे तरीके से यूज कर सकते हो इस चीज को अच्छे तरीके से सीखने के लिए आपको वीडियो एंड तक देखना होगा तो वीडियो में एंड तक बने रहेगा ठीक है और यहां पे जो मैं चीजे आज बतान डाउनलोड करोगे ठीक है और कुछ एक background music ऐसे हैं कि उनको डाउनलोड करने के बाद थोड़ा से edit करना होगा एक बार edit करके आप अपने smartphone में उसको रख लोगे फिर उसको हमेशा किसी भी वीडियो में बार बार यूज कर सकते हो यानि कि एक बात यहां पे आपको समझ ले है किसी भी तरीके का copyright claim वगेरा ऐसा कुछ नहीं होता है ऐसा कभी भी मत सोचीएगा ठीक है ऐसा कुछ भी नहीं होता है ठीक है तो यह सब कुछ आप सिर्फ और सिर्फ अपने smartphone से ही कर सकते हो तो मैं सीधे आपको अपने smartphone के स्क्रीन पर लेकर कर चलता हूं और वहां पे तरीके से सारी चीज़े आपको डाउनलोड करनी है कैसे एडिट करनी है फिर कैसे यूज कर पाऊगा यह सब कुछ मैं समझाओंगा तो वीडियो में एंड तक बने रहेगा नहीं तो समझ में नहीं आएगा तो फिर आप मुझे ही बोलोगे कैसे क्या बता है ठीक है तो वी प्राउजर में यूट्यूब आपको डेक्स्टॉप मोड में ओन करना है ठीक है और डेक्स्टॉप मोड में यूट्यूप कैसे ओपन करते हैं वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्सिन मिल जागी अगर आपको नहीं आता है तो उसको वीडियो को देख करके ऐसा कीजिए आप तो यह के बाद आपके चैनल का जहां आइकन देखता है वहाँ पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद जो तीसरा ऑप्सन होता है पर डेक्स्टॉप मोड में ओपन नहीं होता है तो जो वीडियो है वह देखना आप आपको समझ में आ जागा कि कैसे चीजे करनी है कैसे अश् ये जूम करता हूं ये करता हूं सबसे अब करके ऑप्下面 में हो जाए कि आप जब audio library हो जाएगी लगेशन बहुत सारे audio आपको देंवे पहुत सारे है तो आपको क्या चाहिए एनिमेशन के लिए चाहिए तो यहाँ पर देखे इसका search box रहता है यहाँ पर search of filter library इस पर एक बार click किजिएगा यहाँ पर हमें दो keywords search करने है ठीक है पहला जो keyword है वो हम search करेंगे animation क्या search करेंगे animation मैंने यहाँ यहां पेनी मेंटेड़ जो एविलेबल होंगे उस तरह क्या आजेंगे आप किसी पे भी क्लिक करके प्ले कर करके सुन सकते हो कि वह बेगरन म्यूजिक कैसा प्ले हो रहा है कैसा मतलब इसकी आवाज कैसी है तीक है जैसे मैं यहां पर जैसे इसपे क्लिक करूंगा यह प्ले ह कर सकते हो और जो भी आपको लगा कि हाँ यह मेरे बैग्राउंड के अकरडि개ंगि可以 here डाउन्योड कर सकते हो ङाप अपर सारे डाउन्योड कर लो接氣 कर लो और यूज करते रहे ठीक है तो डाउन्योड कई करें सकते हैं फिर सारे डाउंडूड कर लो और यूज करते रहो ठीक है तो डाउनLOOD कैसे चरना है यह तो मैंने घ्ल किये हुआ है यह तो पहले हम यहां से हुए करते है इधर हम आएंगे इधर और जिसको भी डाउनलोड करना है यहां पर देखे आउटमेटिक डाउनलोड का बटन रहता है जिसको आप स्लेक्ट करोगे उस पर डाउनलोड का बटन आ जागा अगर मुझे इसको डाउनलोड करना है तो मैं इसको स्लेक्ट करूंगा कर सकता हूं ठीक है और यहां YouTube library में एक और keyword आपको search करना है यहां search box में आएंगे और search box में आने को पाद एक keyword search करना है यहां पर आपको story ठीक है story जैसे ही आप search करोगे तो भी आपको बहुत सारे अलग-अलग different type के background music यहां पर देखने को बिलेंगे सुनने को मिलेंगे ठीक है तो इनको भी आप download करके आसानी से यूज कर सकते हैं अगर इसको मैं click करके इसको play करूंगा तो आप जब इसकी आवाज सुनेंगे तो आपको समझ में आगा कि हाँ यह जो background music इसको वाकई आप अपनी animation या फिर रैंस वीडियो में यूज कर सकते हैं आप सब को play करके सुन सकते हो जो भी आपका अच्छा लग डाउन्लोड करो और उसको यूज करो डाउन्लोड करने का तरीका पता है स्कॉल करके आप इधर आएंगे जिसको स्लेक्ट किये रहेंगे उसके end में यहाँ पर download का button का option मिलेगा simple से उसके एक बार click करना है आपको उसके बाद यहाँ पर download पर click करेंगे वो download हो जागा उसके बाद आप उसको यूज कर सकते हो ठीक है अब चलते हैं हमारे दूसरे तरीके की तरफ अब दूसरा जो तरीका है वो है पिक्सा बे सर्च यहाँ पर टैप किजिए और यहाँ पर लास्ट में देखिए गा यहाँ एक मुजिक का option है मुजिक पर select किजिए गा मुजिक पर आपने select कर दिया ठीक है उसके बाद इसमें आपको क्या सर्च करना है यहाँ पर kids लिका यहाँ पर search कर दिया kids लिके search किया तो यह बहुत सारे background music यहाँ पर आपको दिख रहे हैं तो इन में से किसी को भी आप सुन सकते हो प्ले करके से मैंने यहाँ पर click किया यह play हो गया और यह आपको अच्छा लग रहा है कि हाँ चलो यह मस्त है मैं इसको अपने वीडियो में यूज करूंगा जै ठीक है क्लिक जैसे करोगे यह download बटन आजागा download पर आप सिंपल से click करना वह download हो जागा बस कुछ नहीं करना है इतना ही काम करोगे वह download हो जागा इस तरीके से बहुत सारे background music यहाँ आपको मिलेंगे unlimited मिलेंगे बहुत सारे इनको आसानी से यूज कर सकते हो आप किसी भी त हम एक keyword और सर्च कर सकते हैं यहीं keyword पर आप एक बर लिखाया आपने यहाँ पर चाहो तो आप चिल्डेन भी लिख करके सर्च कर सकते हैं तो चिल्डेन लिख करके जब सर्च करोगे तो फिर आपको अलग अलग background music मिलेंगे यहाँ पर थोड़ा सा उससे different लेकिन यह भी आप यहां पर चाहो तो प्ले करके क्लिक करके सुन सकते हो ठीक है और अगर आपको अच्छा लगए डाउनलोड करो यूज करो सिंपल सी बात है डाउनलोड कैसे करना है मैंने आपको बता दिया है ठीक है यह दूसर तरीका हो गया अब बढ़ते हैं हमारे जよねयगे तरफ अब यहां पर यह वेब साइट है आपको सर्च करना है मिक्सकिट मिक्सकिट सर्च करेंगा जैसे रहाए प्रफ कर दे रहा है तो इसमें भी आप सर्च कर सकते हो राइम या फिर किड्स या पिर चिल्रेन लिख सकते हो यहां पर लिख लिखा ठीक है तो उसी टाइप के बेग्राउंड मुजिक्स आपको देखने को मिल रहे हैं किसी पर भी क्लिक किजिगा वह वह प्ले हो जाया का स सकते हैं देखिये जैसे कि यह ऐवाला बैगरण्न व्यूजिक है इसको मैंने प्ले किया ये प्ले होकर पुस्ना ही देगा यहां पर बटन है इसके लिए कर निगा ठीक है कनफरण Now र was भैइल इस एक हट नॉबाइल डेवाई लेसे तिहां पर क्लिक कर दें गे ठीक है वह इसलिए क्योंकि यह जब बैग्राउंड मुजिक प्ले होता है तो बीच बीच में एक वर्ड आता है कुछ बोलते हैं लोग साथ कुछ वर्ड रहता है और जंक करके कुछ वर्ड बार बार सुनने को मिलेगा हर 10 सेकेंड पर तो आपको सिर्फ उस पार्ट को कट करके क्या सर्च करेंगे आप copyright free rhymes background music यह सर्च कि आपने स्क्रॉल करेंगे जो पहली वेबसाइट दिखेगी आपको proudmusic library.com ठीक है इस पर सिंपल से आप क्लिक करेंगे जैसे हैं इस पर आप क्लिक करेंगे तो इधर स्क्रॉल करेंगे आप तो देखें बहुत सारे background music यहां पर भी है ठीक है तो इन में से जो भी आपको सही लगे आप उसको यहां पर क्लिक करके प्ले कर सकते हो सुन सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो ठीक है जैसे कि यहां पर है यह प्ले क्या हमने अब यह मुझे अगर अच्छा लग रहा है कि हां मुझे डाउनलोड करके यूज करन ठीक है तो मैं दोनोब से कोई भी डाउड आउलोड करोगा आप मैं पहले वाला पर क्रिक करता हूँ जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरीके यह डाउनलोड पर पर क्लिक करना यह डाउलोड हो जागा लेकिन यहां पर भी एक बात यह है कि यहां से भी जो डाउलोड करोगे इसमें बीच-बीच में बीप का साउंड आता है एक बीप का साउंड आता है तो उसको हमें कट करके अलग करना है उसको बस कट करके अलग करना है बाकि कोई दिक मैं आपको बता रहा हो कैसे ऑडियो को कट करना आपको यहां मैंने से कोई पिक्चर लें यह नहीं के लिता कि लिए ओठीक कर तो अब ये पिक्चर इस पिक्चर की लियर में बहा लेता हूं ताकि वह बैग्डाउंड मुजिक यहां पर लगा कर दिखा सको हूं ठीक है अब करना क्या है आपको यहाँ पर ओडियो का जो आपशन होता है इस पर हम क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद मैंने जो डाउनलोड किय ग्लिक क्या है बिखेंगे चैसे क्या करेंगे यहां पर प्लेग करेंगे तो आपका बेगरंग चीजिक चल रहा होगा ठीक है और जहां पर बीप कर रहे हैं तो यहां पर हमाद करेंगे ठीक है उसके बाद क्या करेंगे स्कॉल करके नीचा एंगे ट्रीम स्प्रीट पर क्लिक किजेगा उसके बाद स्प्रीट प्लेट पर क्लिक करेंगे हम टैप करेंगे और फिर बगल में इसको स्लेट करेंगे ठीक है फिर क्या करेंगे हम इसी पर वेब साइट में मिक्स किट बताया आपको और एक और वेब साइट बताया है उनसे अगर डाउनलोड करते हैं तो इस तरीके से आपको एक बार अपने साउंड अपने बेग्राउंड म्यूजिक को एडिट करना है एक्सपोर्ट करके रख लिए उसके बाद बार-बार यूज करना है यह एक्सपोर्ट हो जाएगा तो अभी इस वीडियो मैंने जो भी चीज़े आपको बताएं जो भी स्टिप्स बताएं जो भी तरीका बताया उन सारे तरीकों को यूज करके आप बैग्राउंड म्यूजिक एक बार डाउनलोड कर लो एक बार उन्हें एडिट करके के उपर वीडियो चाहिए होगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो मुझे मैं उन टॉपिक्स पे बहतर से बहतर वीडियो बनानी की कोशिश करूंगा ताकि आपको हेल्प मिल सके और आपके अगर कोई भी सवाल रह जा रहे होंगे तो आप कमेंट बॉक कि किसी और इंफर्मेटिव वीडियो में ठांक्स पर वाचिन